Hey guys, what's up, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि अब अगले 15 दिनों में आप CA Foundation का रिवीजन किस तरह से कर सकते हो, जो आप लोगों के लिए सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होगा। This is going to be a short session, so uh, बहुत ध्यान से इसको सुनना एंड I am sure अगर आप लोगों ने ये सारी चीजें फॉलो कर ली तो आपको काफी हेल्प मिलेगी। सबसे पहली बात मैं एक डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूं, ये जो भी स्ट्रैटेजी मैं यहाँ पर बताऊंगा एक एवरेज स्टूडेंट के लिए बताऊंगा, ठीक है। तो अगर कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट है तो आप लोग अपनी स्ट्रैटेजीज के आप, आप लोग अपने हिसाब से स्ट्रैटेजी में ट्वीक कर सकते हो, लेकिन this is an ideal strategy for an average student. मेरे जैसे एवरेज स्टूडेंट के लिए एक आइडियल स्ट्रैटेजी है। तो फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, सबसे पहली बात, क्या आपको अब एग्जाम से 15 दिन पहले कोई नई चीज पढ़नी चाहिए? तो the answer is a big no. आपको बिल्कुल भी कोई नई चीज नहीं पढ़नी चाहिए, जितना आपने पढ़ा है उसी को आपको रिवाइज करते रहना चाहिए, ठीक है। Then what, just revise, simply आपको रिवाइज करना है। कैसे रिवाइज करना है? तो देखो, आप दो तरीके से कर सकते हो, या तो आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो या तो आप रिविजन लेक्चर्स वगैरह कुछ ना कुछ देख सकते हो, ठीक है। अब अगर हम सेल्फ स्टडी के बारे में बात करें तो आपको क्या-क्या चीजें करनी चाहिए, what should be your ideal sources of self study. तो आपके सबसे पहले आपके खुद के नोट्स, ठीक है, scanner, mock test papers, mind maps, important questions, ambiguous questions. सुनो अब मेरी बात ध्यान से। जब भी मैं आप लोगों को CA Foundation का मैथ्स पढ़ाता हूं तो मैं आप लोगों को पूरे के पूरे सेशंस में लगातार बताते रहता हूं, देखो एम्बिग्यूअस क्वेश्चन है, ये एम्बिग्यूअस क्वेश्चन है, ये एम्बिग्यूअस क्वेश्चन है, और मैं लगातार बोलता रहता हूं कि एम्बिग्यूअस क्वेश्चन की एक लिस्ट बनाओ, राइट। मैं आप लोगों से ये भी कहता हूं कि आप लोग साथ साथ रिवाइज करते रहोगे और रिवीजन करते समय जो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लग रहे होंगे आप उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट बनाओगे, राइट। अब अगर आप लोग मेरे स्टूडेंट हो और आपने वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट अपने लिए बना रखी है तब तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं बना रखी तो अभी भी समय है, अगले 15 दिनों में आप उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट बना सकते हो, ठीक है। अगले जितने भी दिन आपके पास बचे इन अगले दिनों में आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट बना सकते हो। कैसे बना सकते हो उसको हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। Why am I asking you to make a list of all the important questions? क्योंकि एग्जाम से एक दिन पहले हजार दो हजार क्वेश्चंस को रिवाइज कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। कुछ कुछ क्वेश्चंस आप रिवाइज करोगे, लेकिन जो क्वेश्चंस आपने इंपॉर्टेंट मार्क किए हुए हैं उन पर आपको और ज्यादा फोकस देना होगा, ठीक है। तो आपके अपने खुद के नोट्स, स्कैनर, स्कैनर बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। Mock test papers, mind maps, important questions, ambiguous questions, ये आपके कुछ सोर्सेज हैं जिससे आप रिवीजन कर सकते हो थ्रू सेल्फ स्टडी। स्ट्रैटेजी क्या होने वाली होगी कि जो भी चैप्टर्स, जिन चैप्टर्स की हाई वेटेज है उन्हें आपको प्रायोरिटाइज करना होगा। हाई वेटेज वाले चैप्टर्स कौन कौन से हो गए, जैसे mathematics for finance, logical reasoning, measures of central tendency and dispersion. 50 number के क्वेश्चंस तो इन्हीं तीन चैप्टर्स में से आ जाते हैं, तो आप इनको प्रायोरिटी दो, इन पे ज्यादा फोकस करो, और इनमें भी जो जो क्वेश्चंस में, जिन जिन क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम आ रही है आप उनको रेड मार्क करो। ये जो रेड क्वेश्चंस आप मार्क करोगे ना, इन्हें आपको रोज रिवाइज करना है, ठीक। सपोज आपने आज मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस उठाया, अब मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस में आपने 10 क्वेश्चंस किए, इन 10 क्वेश्चंस में से आपको 3-4 क्वेश्चंस लगे कि यार ये तो बहुत ही डिफिकल्ट है, मेरे तो सर के ऊपर से जा रहे हैं। इन तीन चार क्वेश्चंस आप, इन तीन चार क्वेश्चंस को आपको रेड मार्क करना है और इन 3-4 क्वेश्चंस को आपको रोज रिवाइज करना है, ठीक है। एक्चुअली आपको रोज रिवाइज करना है, बार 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 लगातार आपको रिवाइज करते रहना है।
अगर आप लेक्चर्स देखना चाह रहे हो तो आपके पास क्या क्या सोर्सेज हैं। अभी हम लोगों की स्प्रिंट सीरीज चल रही है, राइट। हम लोगों के मैराथन रिविजन्स ऑलरेडी हुए हुए हैं, जो जितने भी मैराथन रिविजन्स आपके यूट्यूब चैनल पर पड़े हुए हैं, ekagrata के यूट्यूब चैनल पर पड़े हुए हैं, वो सारे के सारे मैराथन रिविजन्स बिल्कुल एप्लीकेबल है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। डोंट वेट के नहीं नहीं हम तो लाइव ही करेंगे, लाइव ही करेंगे। जिसे रिवाइज करना है वो आराम से रिकॉर्डेड सेशंस देख के कर रहा है, और बहुत सारा कंटेंट ekagrata ca के यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो आप उसको देख सकते हो। रिविजनरी सीरीज वगैरह हम लोगों ने कई सारी सीरीज ली हुई है, वो सारी की सारी सीरीज यहाँ पर यूट्यूब पे है, आप उनको देख सकते हो। आपको सिंपली क्या करना है, आपको किसी भी चैप्टर का अगर रिविजन करना है, मेरे से रिविजन करना है, आप उसको यूट्यूब पे टाइप करोगे। सपोज आपने कहा mathematics for finance, mathematics for finance revision CA Nishant Kumar, आपने यूट्यूब पर टाइप किया, मेरे बेस्ट से बेस्ट रिविजन सीरीज, मेरे बेस्ट सेशंस जो भी मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस के होंगे यूट्यूब पर, वो आपको मिल जाएंगे, वो आप लोग यहां पर देख सकते हो। सेल्फ स्टडी के आपके पास क्या क्या सोर्सेज हैं, देखो आईसीएआई का स्टडी मटेरियल आपको करना ही करना है, स्कैनर आपको करनी ही करनी है, मॉक टेस्ट पेपर्स आपको करने ही करने हैं, राइट। स्ट्रैटेजी क्या होगी, अगेन वही स्ट्रैटेजी है कि आपको हाई वेटेज वाले चैप्टर्स को प्रायोरिटाइज करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रेड मार्क करना है और उन्हें बार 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 लगातार इन क्वेश्चंस को आपको रिवाइज करते हुए चलना है। नाउ मैं बार बार कह रहा हूं प्रायोरिटी वाले चैप्टर्स को, हाई वेटेज वाले चैप्टर्स को प्रायोरिटी दो। तो प्रायोरिटी वाइज चैप्टर्स मैं आपको बता देता हूं एवरेज मार्क्स के बेसिस पे। Now this is not given by ICAI per se, ठीक है, ये आईसीएआई ने नहीं दिया हुआ है, ये जिस जिस बेसिस पे क्वेश्चंस आ रहे हैं पिछले कुछ एग्जाम्स में, आईसीएआई के एग्जाम्स में, उसके बेसिस पर यहां पर प्रायोरिटी सेट की हुई है, राइट। तो आप लोग यहां पर देख सकते हो, जैसे सबसे पहले हो गया आपका लॉजिकल रीजनिंग, फिर हो गया मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस, फिर measures of central tendency and dispersion and so on. तो इस तरह से आप चैप्टर्स की प्रायोरिटी वाइज चैप्टर्स को आप लोग देख सकते हो। चैप्टर के नंबर में मत जाना, क्योंकि हो सकता है चैप्टर नंबर 15 लिखा हुआ है measures of central tendency and dispersion का, बट वो चैप्टर नंबर 14 है, चैप्टर के नाम पे जाना, नंबर पे जाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ प्रायोरिटी वाइज चैप्टर्स आपके पास है। ये कुछ ऐसे चैप्टर्स है जो आपको डेफिनेटली करने ही करने हैं। टाइम वैल्यू ऑफ मनी या mathematical mathematics for mathematics for finance एक ही चीज हो गई, chapter number 4, time value of money, mathematics for finance, ये आपको करना ही करना है। लॉजिकल रीजनिंग आपको करना ही करना है, statistical description of data, measures of central tendency and dispersion, ratio proportion and decision, logarithms, sequence and series, index numbers, correlation, regression, ये कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो आसान हैं और जिनमें से ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, तो इन चैप्टर्स को तो आपको करने ही करने हैं। स्कैनर को आप इफेक्टिवली कैसे यूज कर सकते हो, बहुत ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले तो जो भी आप चैप्टर कर रहे हो उसको स्टडी मटेरियल से कंप्लीट कर लो, आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से। सपोज आपने मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस उठाया, अब मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस को आप आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से पूरा कंप्लीट कर लो, उसके बाद आप स्कैनर उठाओ और स्कैनर में आप पीछे से क्वेश्चंस को करना स्टार्ट करो। तो बेसिकली स्कैनर में है क्या, जो क्वेश्चंस हैं वो ईयर वाइज अरेंज्ड है, 2009 से लेकर 2024 तक के सारे के सारे क्वेश्चंस वहां पर अरेंज्ड है।
तो अभी आपका एग्जाम जो भी है उससे जस्ट पिछले वाला जो भी अटेम्प्ट हुआ है उसके क्वेश्चंस को आप रिवाइज करो, और उसके बाद उससे पिछले अटेम्प्ट के क्वेश्चन को आप रिवाइज करो, उसके बाद उससे पिछले अटेम्प्ट को, एंड सो ऑन। तो मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस उठाओ, जो आखिरी क्वेश्चन है, I think that must be question 208 और 210 और समथिंग, तो उस वाले क्वेश्चन से ले जाकर आपको पीछे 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 चलते हुए रिवाइज करना है, और कम से कम ऐसे 10 अटेम्प्ट्स के क्वेश्चंस आपको करने कम से कम, राइट। वैसे तो सारे अटेम्प्ट्स के क्वेश्चंस अगर कर पाओ तो उससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो आपके कॉन्फिडेंस को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएगा, लेकिन कम से कम 10 अटेम्प्ट्स के क्वेश्चंस तो आपको करने ही करने हैं। And now what will be the final step? आपको एक डॉक्यूमेंट बनाना है revision in 24। Trust me, this is going to help you like anything. ठीक है, ये वाली चीज मैं करता था अपने सीए फाइनल एग्जाम्स में जब मेरा सीए फाइनल निकला था। ठीक है, this is the final step that you have to prepare. You have to prepare this document titled revision in 24। Why am I calling it revision in 24? I will tell you. जब आप लॉ का पेपर देकर आओगे तो मैथ्स के पेपर तक आपके पास 24 घंटे का इफेक्टिव स्टडी टाइम रहेगा। ठीक है, लॉ के पेपर के बाद एक दिन की छुट्टी रहेगी, उसके बाद आपका मैथ्स का पेपर होगा। लॉ का पेपर आपका सपोज 5 बजे खत्म हुआ, आपको घर आते आते तक 6 बज गए। ठीक है, आपने 7 बजे से पढ़ना शुरू किया, तो अब आपके पास जितना इफेक्टिव स्टडी टाइम है, मैं सोना, खाना पीना, नहाना धोना सब हटा रहा हूं, रेस्ट करना, ये सारी चीजें मैं हटा रहा हूं। ठीक है, तो जितना भी आपका ड्यूरेशन आएगा टाइम का, उसमें से पढ़ने के लिए आपके पास 24 घंटे होंगे। तो इन 24 घंटे के स्टडी टाइम में आपको रिवाइज क्या-क्या करना है वो आपका ये डॉक्यूमेंट बताएगा, और यही डॉक्यूमेंट आपका एग्जाम से एक दिन पहले काम आएगा, revision in 24। This trust me I used to do for every chapter in every subject when I was in CA final. और ये अगर आप लोगों ने कर लिया, ट्रस्ट मी बहुत ज्यादा हेल्प होने वाली है। इसके लिए आपको प्रिपेयर करना होगा अभी से। अभी से अगले 15 दिन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल होने वाले हैं, क्योंकि अब जब आप इन क्वेश्चंस को रिवाइज करोगे, you have multiple sources, ICAI का study material, mock test paper, scanners वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीजें हैं आपके पास। आपको इनमें से चैप्टर्स को रिवाइज करना है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मार्क करते हुए चलना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मतलब जो क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चंस आपके लिए डिफिकल्ट है, राइट। हो सकता है किसी कोई एक क्वेश्चन बहुत ही सिंपल लगता हो कई सारे लोगों को, लेकिन आपको अगर वो क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहा है तो that question is very very important for you and that question should be in your revision in 24 वाली सीरीज, क्योंकि एग्जाम से एक दिन पहले आपको वो वाले क्वेश्चन को तो पक्का पक्का रिवाइज करना है। ठीक है, देखो as teachers we also give a list of important questions, no doubt about it. As teachers we also conduct a lot of marathons जिसमें बहुत सारे आपको वो मिल जाते हैं। अ, जैसे मैं भी आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही I share with you the list of all, I share with you the playlist of the marathon sessions, उसमें नोट्स वगैरह everything you will get, all the list of all important questions, everything you will get. लेकिन फिर भी जो खुद के बनाई हुई लिस्ट होती है ना कि यार ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। दुनिया का बेस्ट से बेस्ट टीचर भी आपकी बनाई हुई शीट का मुकाबला नहीं कर सकता, क्योंकि आपकी बनाई हुई शीट आपके लिए कस्टमाइज्ड है, राइट। तो रिवीजन इन 24 वाली जो शीट होगी उसमें हर चैप्टर के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो आपको एग्जाम से एक दिन पहले रिवाइज करने हैं। तो lot of students face this problem कि सर अब एग्जाम से एक दिन पहले कैसे करेंगे, क्या करेंगे, कैसे करेंगे। तो उसकी तैयारी आपको अभी से करनी है। In the next 10 to 15 days, whatever time you have left for your exam, depending upon whenever you watching this video, ठीक है, जरूरी नहीं है ना कि आप ये वाली वीडियो आज ही देख रहे हो जिस दिन ये वीडियो अपलोड हुई है। तो depending upon whatever time you have left for your exams, आपको इस टाइम में हर सब्जेक्ट के लिए जो भी आप पढ़ रहे हो उस सब्जेक्ट में, उस चैप्टर में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो क्वेश्चंस आपको डिफिकल्ट लगते हैं, जिन क्वेश्चंस को लगता है कि आपको लगता है कि यार इसमें तो सोचना पड़ रहा है, पहला स्टेप क्या है यही नहीं समझ में आ रहा, ऐसे क्वेश्चंस की आपको लिस्ट बनानी है। अगर किसी एक पर्टिकुलर चैप्टर में कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक ऐसा है जो आप भूल जा रहे हो, जो आपको रिवाइज करवाना है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस के बारे में बात करूं तो मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस में सपोज आप नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट अगर भूल जा रहे हो तो रिवीजन इन 24 में <coughs> सॉरी मैथमेटिक्स फॉर फाइनेंस वाले चैप्टर के रिवीजन इन 24 वाली शीट में ये कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट वाला, या मैंने क्या बोला नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट बोला था ना, तो नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट वाला कॉन्सेप्ट आपके वर्ड्स में लिखा हुआ होना चाहिए। Hindi English does not matter, Hindi में हो चाहे इंग्लिश में हो चाहे आपकी अपनी लैंग्वेज में हो। <clears throat> अगर आप गुजरात से हो गुजराती में लिखो यार, नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, you understand the concept, you reproduce it in Gujarati, you write it in your revision in 24 वाली sheet. Trust me, it will help you like anything and this will this will mark your victory in CA foundation exams, I am telling you. ठीक है, तो the idea is कि between paper between papers 2 and 3 the effective study time is 24 hours. इसमें आपको क्या करना है, हर चैप्टर के लिए आपको बस दो पेजेस के नोट्स बनाने हैं, आपको पूरी बुक बनानी नहीं है, आपको सिर्फ दो पेजेस के नोट्स बनाने हैं जहां पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिखने हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर्स लिखने हैं और इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज लिखने हैं। ये आपकी preparation रहेगी for the revision in 24 sheet. इसका बेनिफिट क्या होगा, आपको सिर्फ ये रिवीजन इन 24 शीट देखनी होगी एग्जाम से एक दिन पहले, आपको कोई मेरा भी सेशन देखने की जरूरत नहीं है एग्जाम से डेढ़ दिन पहले कि सर लास्ट डे में कैसे रिवाइज करेंगे आप बता दो, मैं वही सारी चीजें बताऊंगा। ठीक है, तो आपको वो सब भी कुछ देखने की जरूरत नहीं है। पंद्रह दिन का, पंद्रह दिन के लिए इन दस पंद्रह दिनों में आपको ये वाली मेहनत करनी है। अपने लिए अपनी रिवीजन इन 24 शीट बनाओ और अपने लिए जब आप अपनी रिवीजन इन 24 शीट बनाओगे उसका बेनिफिट आप लोग देखोगे किस लेवल तक जाएगा एंड you will be amazed कि भाई क्या किस लेवल तक का बेनिफिट मिल रहा है। ठीक है, याद रखो, well begun is half done. अगर आपने अभी से इस वीडियो को देखने के तुरंत बाद से काम शुरू कर दिया ना कायदे से करना, तो समझ लो आधा काम आपका हो चुका है। ठीक है, अब सुनो, जितने भी लोग जनवरी 25 में एग्जाम देने वाले हैं आप लोगों के लिए ये लास्ट डे ऑफर है जो कि आज शाम को रिवील होगा। तो अभी ऑफर क्या है वो मैं अभी इस समय रिवील नहीं करूंगा, लेकिन वो आज शाम को रिवील होगा। तो ekagrata ca के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, जिससे आपके पास नोटिफिकेशंस आ जाए, क्योंकि ये जो ऑफर है वो यहीं पर ekagrata CA के यूट्यूब चैनल पर ही रिवील किया जाएगा, right. And this offer is going to be valid from 4 PM till 11:59 PM midnight. तो जितने भी लोग सितंबर में एग्जाम दे रहे हैं, I don't think आप लोग तो कुछ ना कुछ खरीदने वाले हो उससे, लेकिन जो लोग जनवरी 25 की preparation कर रहे हैं, if you want to purchase regular batches और व्हाटएवर, then this offer is going to be for you for both CA Foundation as well as for CA Intermediate. तो ये आप लोग यहां से देख सकते हो। And that is it. Wish you guys all the very best. Comment section में कमेंट करके जरूर बताना आपके अगर कुछ सवाल हैं या कोई भी अगर आपको सवाल वगैरह, सवाल वगैरह पूछने हैं, कोई स्पेसिफिक चीज से रिलेटेड अगर आपको डाउट है तो do let me know in the comment section. I will definitely make it a point to reply to each and every one of, each and every one of the comments. ठीक है, thank you so much, wish you guys all the very best. जय हिंद।